नमस्कार, आज का टॉपिक है चंद्र ग्रहण यानी लूनर इक्लिप्स। जो चंद्र ग्रहण है लूनर इक्लिप्स, ये इस वर्ष का अंतिम चंद्र ग्रहण आज 28 अक्टूबर को देर रात्रि में एक बजकर के छः मिनट से प्रारंभ होगा और दो बजकर के बाईस मिनट रात्रि को चंद्र ग्रहण की समाप्ति होगी। यह जो आज लगने वाला चंद्र ग्रहण है, आश्विन पूर्णिमा, जिसको हम लोग शरद पूर्णिमा भी कहते हैं, ये इस वर्ष का अंतिम चंद्र ग्रहण है। जो चंद्र ग्रहण है ये आंशिक रूप से चंद्र ग्रहण है, यानी आज का चंद्र ग्रहण भारत सहित समूची दुनिया में ये आंशिक रूप से चंद्र ग्रहण हो रहा है। जो आंशिक चंद्र ग्रहण है, इसमें चंद्रमा के केवल एक ही हिस्से पर छाया पड़ता है, जबकि पूर्ण चंद्र ग्रहण में चंद्रमा के पूरे हिस्से पर छाया पड़ता है, जिससे चंद्रमा बिल्कुल ढक जाता है, चंद्रमा बिल्कुल दिखाई नहीं पड़ता। जो चंद्र ग्रहण है यह एक खगोलीय घटना है, या इसको हम लोग ब्रह्मांडीय घटना कहते हैं। ये जब भी होता है तो पूर्णिमा के दिन होता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि प्रत्येक पूर्णिमा को चंद्र ग्रहण होता है। पूर्णिमा के दिन जब विशेष स्थिति बनती है और पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच आ जाता है, जिससे चंद्रमा के हिस्से पर पृथ्वी की छाया पड़ती है, तो चंद्र ग्रहण लग जाता है। अगर ये छाया थोड़े हिस्से पर पड़ता है तो आंशिक चंद्र ग्रहण, और पूरे हिस्से पर पड़ जाता है तो पूर्ण चंद्र ग्रहण लगता है। चंद्र ग्रहण के समय शुरू होने से 9 घंटा पहले ज्योतिषीय और धार्मिक मान्यता के अनुसार सूतक काल प्रारंभ हो जाता है। चूंकि ये चंद्र ग्रहण रात्रि एक बजकर के छह मिनट पर प्रारंभ होगा, इसलिए इससे 9 घंटा पहले जो है वो सूतक काल प्रारंभ हो जाएगा शाम के चार बजकर के छह मिनट से। और सूतक काल के प्रारंभ होते ही धार्मिक और ज्योतिषीय मान्यता के अनुसार पूजा पाठ, शुभ कार्य बंद कर देना चाहिए, भगवान का मंदिर बंद कर देना चाहिए, पट बंद कर देना चाहिए।
जो चंद्र ग्रहण है उनको नंगी आंखों से नहीं देखा जाना चाहिए, इससे आंख पर बुरा प्रभाव पड़ता है, क्योंकि चंद्र ग्रहण के समय रेडियो विकिरण अल्फा, बीटा और गामा ये वातावरण में इसकी मात्रा बढ़ जाती है। रेडियो विकिरण की मात्रा वातावरण में बढ़ जाने से और चंद्र ग्रहण को नंगी आंखों से देखने से आंख पर इसका दुष्प्रभाव पड़ता है। चंद्र ग्रहण के समय क्या नहीं करना चाहिए, तो चंद्र ग्रहण के समय देखिए जो नहीं करना है उसमें एक है घर से बाहर आप नहीं निकलिए, क्योंकि घर से बाहर निकलिएगा तो वातावरण में रेडियो विकिरण की मात्रा बढ़ गई है जो आपके स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव डाल सकता है। ना ही खाना बनाना है और ना ही खाना खाना है, क्योंकि रेडियो विकिरण खाना बनाने में चला जाएगा, भोजन में चला जाएगा और जब आप उसको बनाइएगा और खाइएगा तो रेडियो विकिरण आपके शरीर पे प्रवेश कर जाएगा, जो स्वास्थ्य को बुरी तरह से प्रभावित करेगा। इस समय पानी भी नहीं पीना चाहिए, यह भी रेडियो विकिरण का प्रभाव से बचने के लिए है। वॉशरूम नहीं जाइए और ना इस समय आप स्नान करने का प्रयास कीजिए। जो पका हुआ भोजन है उसको, उस भोजन में तुलसी का पत्ता, कुश, इसको डाल करके ढक के रख दीजिए। और चंद्र ग्रहण की अवधि में जो प्रेग्नेंट वोमेन है, गर्भवती महिलाएं हैं, उनको विशेष सावधानी बरतने का, वो गलती से भी घर से बाहर निकलने का प्रयास नहीं करें और ना ही जो सावधानियां परहेज दिया गया है उसका पूर्ण रूप से पालन करें। ग्रहण जब समाप्त हो जाता है तो फिर आप स्नान कीजिए, घर की सफाई कीजिए, जो कच्चा भोजन है सब्जी उसको धो दीजिए, सारे बर्तन को धो दीजिए, स्नान कीजिए। ये सब करने के पीछे साइंटिफिक कारण है कि जितने भी पदार्थ पर, जो भी वस्तु पर, कपड़ा पर, शरीर पर रेडियो विकिरण पड़ गया है, उस विकिरण को धो करके हटाया जा सके, क्योंकि रेडियो विकिरण एक खतरनाक चीज़ है। और स्नान करने के बाद आप भोजन बनाइए।
और उसके बाद आप उसको खाइए। ये सावधानी बरतना पड़ता है चंद्र ग्रहण के समय, और यही सारी सावधानियां सूर्य ग्रहण के समय भी बरतना चाहिए। इस video में इतना ही। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।